सो फाइनली गाइस मैं नहा कर आ गई नहा के मैंने नमाज़ भी पढ़ ली है, कुरान भी पढ़ ली है। बस अब मैं थोड़ा सा अपना स्किन केयर करूँगी, क्योंकि बहुत ड्राई ड्राई लग रहा है। यहाँ रिदान लेटा हुआ कार्टून देख रहा है उसमें फ़ोन में, और ये बार बार बीच में बोल रहा है मुझसे। तो यहाँ सबसे पहले मैं कुकुम्बर toner है और इसे मैं अप्लाई करूँगी अपनी स्किन पे। toner बहुत अच्छा होता है, toner हमें ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। हमारी स्किन को हाइड्रेट करता है, पीएच बैलेंस को मेंटेन करके रखता है और स्किन को हमारी को ग्लो भी करता है ये। जैसे कि हमारी थोड़ी सी स्किन डल हो जाती है, उसको भी वाइटनिंग का काम करता है। तो मैं हमेशा इसको अप्लाई करती हूँ। <laughs> यहाँ पर रिदान लेटा हुआ है साइड में बार बार मुझसे बोले जा रहा था। इसके बाद मैं अप्लाई करूँगी जेल। जेल बहुत अच्छा है, नेचर्स का है। मैं तो यही अप्लाई करती हूँ, मुझे ये सूट करता है। जिनको वाओ का या किसी भी कंपनी का सूट करे वो वो अप्लाई कर सकते हैं। जेल हमारी स्किन को बहुत अच्छा ग्लो करता है। मैं हमेशा यही लगाती हूँ। ये देखिए मेरी स्किन कितनी ग्लो हो जाती है। और यहाँ तक कि मैं अपने बालों के नीचे की लेंथ तक में भी यही अप्लाई करती हूँ। जैसे मेरे बाल ये हो रहे हैं रफली से, मैं इन पे भी अप्लाई करती हूँ। अगर कहीं जाना हो मुझे तो मैं कर लेती हूँ इसको। इससे शाइनिंग सा हो जाता है बालों में, लगता है कि जैसे बिल्कुल बहुत अच्छा सा कलर आ गया बालों में, लगता है शैम्पू कर लिया हमने, ऐसा लगता है हमें। तो ये देखिए मेरी स्किन भी कितनी ग्लो कर रही है और छूने में इतनी सॉफ्ट सॉफ्ट लगती है, आप खुद भी देखते हो। मैं हमेशा ये अप्लाई करती हूँ, काफ़ी टाइम हो गया मुझे, दो साल से अप्लाई करते हुए हो गया। और यहाँ मैं अपना गुड वाइब्स का जेल है, इसी को अप्लाई कर रही हूँ। जेल इसलिए अप्लाई कर रही हूँ क्योंकि पहले मैंने ये समर में गर्मी थी तो तब अप्लाई कर रही थी, मेरे पास ये रखा हुआ था तो इसी को अप्लाई कर रही हूँ यहाँ मैं अपना। ये बहुत अच्छा है, ये थोड़ा सा चिपचिपापन जो होता है वो भी नहीं है इसके अंदर, लगाने के बाद बहुत अच्छा लगता है। और इसके बाद मैं अप्लाई करूँगी सीरम। सीरम तो हमेशा हम अप्लाई करना चाहिए हमारी स्किन के लिए, क्योंकि अब थोड़ा सा विंटर भी आ रहा है, मौसम भी थोड़ा सा ऐसा ही हो रहा है, ड्राई ड्राई स्किन हो जाती है। ये चिपचिपाहट बिल्कुल नहीं छोड़ता है और ग्लो इफ़ेक्ट करता है, तो ये हमेशा हमेशा ज़रूर अप्लाई करना चाहिए हमें। मैंने इसको नेक पे और पूरे फेस पे अप्लाई कर लिया है। तो ये थोड़ा सा अपनी आईब्रो को फिल करूँगी क्योंकि यहाँ मेरी आईब्रो बनी हुई नहीं है, तो ऐसे ही थोड़ा सा अप्लाई कर लिया है मैंने इनको। ये देखिए इस तरीके से लग रहा है जैसे बनी हुई हो, मैं बनाई नहीं है अभी, कम से कम तीन से साढ़े तीन महीने हो गए मेरी आईब्रो को। तो ऐसे ही मैंने आईब्रो को फिल कर लिया है यहाँ से थोड़ी सी शेप देने के लिए। तो आप भी इस तरीके से अपना आईब्रो जेल लगा के या कोई भी काजल पेंसिल लगा के आप भी इस तरीके से बना सकते हो अगर आपकी आईब्रो बनी हुई नहीं है तो। इसी वजह से मेरी काफ़ी टाइम हो गया, मैं खुद ही बनाती हूँ, बना लूँगी किसी रोज़ टाइम मिलेगा तो। तो मैंने इसी तरीके से अपनी आईब्रो फिल कर ली है। यहाँ मेरी ये पर्पल की, पर्पल डॉट कॉम से ही लिपस्टिक मंगाई थी, ये भी अच्छी एन वाई बे की है और ये हंड्रेड रुपये की है। तो बस हल्का सा मैंने इसको अप्लाई कर लिया है। तो बस ये हो चुका है मेरा हल्का सा।
और यहाँ मैं आपको दिखाती हूँ बाहर क्या चल रहा है। मैंने आटा छाना था गूंदने के लिए, कि आटा गूंदूँगी और बच्चे लड़ रहे हैं कि मुझे गूंदना है, मुझे गूंदना है। उसमें एक ईशा है, एक मेरी ननद की बेटी है और एक सिम्मी है मेरी भांजी, जो मेरे ही पास रहती है। तो मैं आपको दिखाती हूँ लोग कर क्या रहे हैं। तो आइए आपको दिखाती हूँ। बच्चों को बड़ा शौक चढ़ रहा है आटा गूंदने का। ये देखिए देखिए, मैंने ये वाला आज सूट डाला था, ये पिंक वाला। ये देखिए पिंक वाला डाला था, ये फ्रॉक है मेरा और नीचे प्लाजो है। तो बहुत कम पहनती हूँ ये वाला सूट में तो ये मुझे बहुत अच्छा लगता है, गर्मी का है ये। ये रियोन कपड़े का है, ये देखिए। तो पूरा सूट दिखेगा ही नहीं। और ये मैंने खुद ने ही स्टिच किया था, पिंक कलर का है ये। चलिए मैं दिखाती हूँ आपको क्या हो रहा है बाहर। क्या हो रहा है बाहर? बच्चा, लाइट जलाना।
हाँ सबका चेहरा दिखाया जाए।
इसे लाइट जलाना, लाइट जलाओ।
हाय।
ये देखिए यहाँ आटा गूंदा जा रहा है।
नौकरानी बुलाई आज हमने नहीं।
इधर से मैं दिखाती हूँ।
ये हमारी अम्मी।
ये देखिए ये देखिए यहाँ आटा गूंद रहे हैं।
अम्मी।
ये यक्सीफा है यक्सीफा है ये।
नई नौकरानी आई है हमारे घर पे।
तो इसे ज़्यादा ही शौक चढ़ रहा है आटा गूंदने का। इसने आटा आटा बहुत अच्छा गूंदती है ये। और इसने यही सीखा है दो तीन बार यहाँ ही इसकी अम्मी ने गुंदवाया, अपनी नानी की आई हुई है ये। मतलब मेरी ननंद की लड़की है। तो ये देखिए इसने दो तीन बार आटा गूंदा मगर बहुत अच्छा गूंदती है। मेरे यहाँ तो सेकंड टाइम गूंद रही है, एक बार और गूंदा था इसने। तो मुझे इसका हाँ इसका खुद का मन।
और मेरा अपना आप मन कर रहा था घूमने
कोई गुंदवा रहा आपसे आटा? है?
अपना आप घूम लिया
किसके कहने से गूंद रही हो?
अपना
ये खुद अपना आप गूंद रही है, इसे किसी ने नहीं कहा है। मैंने तो छान के रखा था, इसने पूछा, मामी, आटा कौन गूंदेगा? तो मैंने कहा, अभी गूंदूँगी, देखती हूँ। तो कह रही, मैं गूंद दूँ <laughs> इसको शौक चढ़ रहा है। तो देखिए, आटा गूंद रहे हैं, बच्चों की छुट्टियों का टाइम जो है ना, बड़ा अच्छा चल रहा है इनका। तो सारे बच्चे बैठे हैं, आलिम बैठा है, और देखिए, कौन है?
पड़ा है।
हाय कर रहा हाय
ये रहा आलिम।
ये ये आलिम है। इब्राहिम, आप भी हाई करो।
हाय करो।
ये इब्राहिम है।
ये रिदान है।
और ये बैठा है रिदान मेरी गोद में, और पीछे ईशा है, और ये दिख ही नहीं रही है सिम्मी इधर।
और देख जा।
चलो भाई, आटा भी गुन चुका है, एक काम तो हो चुका है, और टाइम हो रहा है, सवा तीन का टाइम हो रहा है।
तुझे मैं अपने रात बिरयानी बनाई थी। लेकर आई थी।
सवा तीन हो रहे हैं टाइम तो बस हम नमाज़ वमाज पढ़ के निपटे थे अभी थोड़ी देर पहले।
जब इंशा फिर।
सो गाइस मैं आ गई हूँ किचन में, साढ़े छः का टाइम हो रहा है तो अब अपना सालन बनाने की तैयारी कर रही हूँ। तेल गरम हो गया था, ज़ीरा डाल दिया था तो मैंने गैस को बंद कर दिया था। यहाँ मैंने टमाटर कट कर लिए हैं छोटे छोटे से, और उसमें लाल मिर्चें डाली हैं, हल्दी डाल रही हूँ थोड़ी सी, धनिया डालूँगी एक चम्मच पूरा भर के, तो थोड़ा सा नमक डालूँगी, नमक तो बाद में भी डाल सकते हैं, इसलिए मैं पहले कम डालती हूँ। थोड़ा सा पानी डाल के इसको डाल दूँगी मैं अब इसमें। तेल मेरा ठंडा हो चुका था, तब मैंने डाला। मैं गर्म तेल में नहीं डालती हूँ तो छींटे आने का डर रहता है इस वजह से। यहाँ मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट बना के पहले ही रखा हुआ था फ्रिज में, मैं हमेशा रखती हूँ, उसको डाल दिया, थोड़ा सा चला के ढक दिया है मैंने इसको। और यहाँ मैं हरी मिर्चें डालना भूल गई थी तो मैं चॉप करके रखती हूँ हमेशा, आज चॉप हरी मिर्चें नहीं थी तो मैंने ना मिर्चों को कट करके डाल दिया छोटी छोटी आलूओं को छील लिया था मैंने, और यहाँ मैं छोटे छोटे साइज़ के ही काटूँगी, ज़्यादा बड़े नहीं काटती हूँ मैं। कुछ लोग बड़े काटते हैं अपनी अपनी चॉइस की बात है तो मैंने तो यहाँ छोटे छोटे ही काटा है। और ज़्यादा इसलिए बना रही हूँ सब्ज़ी क्योंकि थोड़ी सी मुझे ऊपर भी भेजनी थी इसी वजह से। और यहाँ मैंने इसमें अचार डाला है, आम का अचार है ये, मैं घर में ही बनाती हूँ हर साल तो थोड़ा सा मैंने बना के रखा हुआ था तो ये घर का ही अचार है, मैंने वही डाला था। इससे टेस्ट ना बहुत अच्छा आता है। यहाँ मैंने बैंगन डाल दिए इसमें, आलू डाल दिए धो के अच्छे से, दो से तीन बार मैंने अच्छी तरीके से धोए थे इनको। और ये देखिए चला दूँगी मैं इसको अच्छी तरह। भी लग रहा है कि बहुत ज़्यादा पतीली भरी हुई है, पतीली छोटी सी है, इसमें देखने में बड़ी लग रही है इसी वजह से। तो आधा किलो ही बैंगन थे, ज़्यादा नहीं थे। और ये देखिए दस मिनट बाद मेरी सब्ज़ी बन के कितनी अच्छी तैयार हो गई है, बिल्कुल कलर भी रेड रेड आया है। और मैं थोड़ा ढीला रखती हूँ क्योंकि ना ड्राई सब्ज़ी ये लोग खाते नहीं हैं, थोड़ा सा हल्का सा उसमें शोरबा चाहिए इनको। तो मैंने साथ के साथ में ही रोटी डाली है क्योंकि आटा एक सिफा ने पहले ही लगा दिया था, गूंद दिया था मतलब। तो ऐसे ही मैंने रोटियाँ डालने की अपनी कर ली है तैयारी, जल्दी जल्दी रोटियाँ भी बन जाएँगी मेरी, मैं हो जाऊँगी काम से फारिग। इसके बाद देखिए रोटियाँ इतनी अच्छी बन रही हैं इस आटे की, क्योंकि उसने गूंदा था, छोटी ही बच्ची भी ज़्यादा बड़ी नहीं है, उसने सेकंड टाइम ही गूंदा मेरे यहाँ। रोटियाँ देखो कैसे फूल रही हैं, बिल्कुल सारी रोटियाँ ऐसी ही फूली हैं, ये नहीं कि यही वाली फूली है, सारी रोटियाँ ऐसे ही फूलती हैं। इस तरीके से ही मैंने, मैं ना उल्टे तवे पे बनाती हूँ रोटियाँ। कुछ लोग ना सीधे तवे पे बनाती हैं, मेरे पास सीधा भी है, उसमें मैं पराठे वगैरह बनाती हूँ और रोटियाँ मैं हमेशा उल्टे पे ही बनाती हूँ। तो ये रोटियाँ मेरी सारी बन के तैयार होगी। तो गाइज़ अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। न्यू हो तो फैमिली और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, यहीं से मैं अपनी वीडियो का एंड करती हूँ। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, और दुआओं में याद रखिएगा।